Hello guys, welcome back to our channel Corporate Kahani. तो आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जिसको बोला जाता है ऑनबोर्डिंग। जब ऑनबोर्डिंग होती है किसी भी कंपनी में तो उसके साथ एक टर्म जुड़ा होता है जिसको बोला जाता है Background Verification. जो IT कंपनीज में काम करते हैं वो जनरली इस टर्म को बोलते हैं बीजीवी, यानी शॉर्ट में बोलते हैं, क्योंकि IT में काफ़ी चीज़ें शॉर्ट में बोली जाती हैं और उसको समझा जाता है। क्योंकि अब क्या होता है कि हर कंपनी या फिर हर किसी नई जगह पर एक कुछ जार्गन्स होते हैं, टेक्निकल टर्म्स जिसको बोला जाता है, वो यूज़ किया जाता है। उसी तरह IT कंपनीज में बीजीवी नाम की चीज़ का यूज़ किया जाता है। अब बीजीवी होता क्यों है और क्यों किया जाता है और इसका कितना इम्पोर्टेंस है, आज हम इसी टॉपिक पर यहाँ बात करने वाले हैं। तो गाइज़, आज मैं आपको बता देता हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि बीजीवी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और आपको सबसे ज़्यादा सतर्कता और सावधानी इसी में बरतनी चाहिए, क्योंकि अब ये और ज़्यादा स्ट्रिंजेंट होता जा रहा है। तो गाइज़, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं कुछ बातें अपने चैनल के बारे में बता देता हूं। अगर आप TCS as a fresher join कर रहे हैं या फिर आप टीसीएस छोड़ रहे हैं तो आप हमारे ऑल अबाउट टीसीएस प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। वहां पर आपको काफ़ी सारी जानकारी मिल जाएगी इस कंपनी से रिलेटेड और आप जान पाएंगे कि मैं ये जो ज्वाइन कर रहा हूँ टीसीएस, यहाँ पर मुझे कौन-कौन सी बेनिफिट्स मिलेंगी, अगर मैं रिज़ाइन करूँगा तो मैं कैसे रिज़ाइन करूँगा, ये सारी जानकारी आपको इस प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। इसके अलावा गाइस और भी टॉपिक्स पर वीडियो बनाया है मैंने, आप सबको जाकर हर प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। आपको अगर अच्छा लगे ये videos तो अपने दोस्तों को share कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe कर लें। तो गाइस, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, एक और चीज़ बता देता हूं। अगर आपको किसी भी टाइप का कंसल्टेशन चाहिए, आपको दो कंपनी के बीच समझ, समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सी ज्वाइन करें, इस तरह का कोई पर्सनल आपको हमसे बात करनी है तो टॉप मेट आयो के इस लिंक पर जाकर आप हमसे one to one call book कर सकते हैं या फिर आप हमसे one to one query book कर सकते हैं। तो गाइज, बढ़ते हैं आगे और जानते हैं बीजीवी के बारे में कि ये कितना इंपॉर्टेंट है। गाइज, बीजीवी जो होती है कोई भी कंपनी में, मान लीजिए बड़ी बड़ी IT कंपनीज में जैसे कि टीसीएस में, कॉग्निजेंट में, ये सबसे पहले थर्ड पार्टी होती है। यानी कि एक थर्ड पार्टी है, उसको ये कंपनीज टेंडर देती है कि हमारे इतने एम्प्लॉयज़ हैं, इनको, आ, इनका आप Background Verification करो। अब वो Background Verification के लिए करते क्या-क्या हैं उस पर बात करते हैं। Background Verification के लिए वो सबसे पहले वो जो कंपनी है वो आपके एड्रेस पर बंदे को भेजती है कि ये बंदा ओरिजिनल है या नहीं। इसके बाद गाइज वो क्या करती है, आप जिन जिन कंपनी में पहले काम कर चुके हैं उनसे ये कनेक्ट करती है और आपके कैरेक्टर के बारे में, आपके लाइक प्रोफाइल के बारे में, आपके डेजिग्नेशन के बारे में वो पता करती है कि ये बंदा रियल है या नहीं है। तो गाइज अब चलते हैं स्क्रीन पर और देखते हैं कि कैसे कौन-कौन से पैरामीटर्स को ये चेक करती है।
तो गाइज़ आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि इन्होंने 700 प्लस कंपनीज़ के लिए Background Verification का काम किया है, जिसमें इन्होंने 48,000 एम्प्लॉयज़ को वेरीफाई किया है। इसके अलावा गाइज़ इन्होंने नंबर ऑफ फ्रॉड्स जो हैं 9848 निकाले हैं। इसके अलावा गाइज़ अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इन्होंने और क्या-क्या किया है। गाइज़ इन्होंने एड्रेस चेक किया है सबका, मतलब एड्रेस वेरिफिकेशन जैसे किया जाता है घर पहुंचकर जो भी प्रोसेस होता है उसको अपनाया है। इसके अलावा जो आपकी आइडेंटिटी है, आपके आधार वगैरह, गवर्नमेंट आईडीज़ वगैरह चेक किया है, एकेडमिक चेक किया है। उसके बाद फिर आपका क्रिमिनल चेक किया है, क्रिमिनल बैकग्राउंड है कि नहीं है, कोई केस है कि नहीं। इसके अलावा अब आता है एम्प्लॉयमेंट चेक का, यानी एम्प्लॉय आप हैं थे कि नहीं प्रीवियस कंपनी में, क्या थे नहीं थे, क्या डेजिग्नेशन था, इन सब को भी ये चेक करती है। और इसमें गाइज काफ़ी लोग फंस जाते हैं। तो गाइज अब एम्प्लॉय चेक जो आपका होना चाहिए वो प्रॉपरली होना चाहिए, आपका एक्सपीरियंस सही होना चाहिए। फिर आते हैं गाइज ये लोग रेफरेंस चेक पे। इसमें लाइक आपने जिन लोगों का नाम दिया है एज ए रेफरी, उन लोगों को ये फ़ोन करती है या उन लोगों से चेक करती है कि ये बंदा सही है या नहीं। और गाइज कई कंपनीज जो है ड्रग टेस्ट भी कराती है कि आप किसी चीज़ के एडिक्ट हैं या कोई प्रॉब्लम आपको है या नहीं, तो इस तरह का भी आपको टेस्ट देना पड़ता है। और इसके अलावा गाइज आपका जो लाइक कई कम लोग जो होते हैं वो फंस जाते हैं इसमें। उसके अलावा गाइज जो आपका डेटाबेस वेरिफिकेशन होता है, इसमें प्रॉपर्टी डेटाबेस में आपका सारा चीज़ चेक किया जाता है। फिर उसके बाद आजकल जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है गाइस सोशल मीडिया चेक, वो भी यहाँ पर होता है। सोशल मीडिया में आपने कुछ ऐसा गलत सलत तो नहीं लिखा, आपका कैसा बिहेवियर है वहाँ पर, इसको भी चेक किया जाता है। इसलिए सोशल मीडिया पर आपको हमेशा से केयरफुल रहना चाहिए। उसके बाद गाइज जब सोशल मीडिया आपका अच्छे से वेरीफाई हो जाता है, तब ये लोग आपका लाइक ऑफ़र रिलीज़ करते हैं या फिर आपको बताते हैं कि आपका यहाँ पर गड़बड़ था, तो इसलिए आपका हमारी कंपनी में बीजीबी में यहाँ पर फेल हो गए। जनरली नहीं बताते हैं लेकिन बता भी सकते हैं। इसके अलावा गाइस जब आपका सोशल मीडिया फुल्ली चेक हो जाता है तब ये आपका क्रेडिट चेक करते हैं। आप यहाँ स्क्रीन पर देख रहे होंगे क्रेडिट चेक का एक बटन आ रहा है। क्रेडिट चेक के में गाइस ये लोग आपका जो आपका लोन है आपके ऊपर, जो आपके ऊपर कर्ज है, उन सब चीज़ों को ये यहाँ पर चेक करते हैं। गैप वेरिफिकेशन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इसमें आपका ईयर ऑफ गैप, आप जिस लाइक कंपनी में थे या नहीं थे या प्रीवियसली कितना गैप लिया है उसको चेक करते हैं। तो इस तरह से गाइज ये कंपनी काम करती है। आप यहाँ पर इसकी वेबसाइट पर जा सकते हैं, सारे प्रोसेस फ्लो को देख सकते हैं कैसे ये काम करती है। तो आप प्लीज़, मैं यहाँ पर लिंक डाल दूंगा, आप इस वेबसाइट पर विजिट करके खुद ही एक्सपीरियंस कर लें।
तो गाइज आपने देखा कि ये मैट्रिक्स नाम की जो कंपनी है ये बहुत ही बड़ी कंपनी है। इन्होंने कितने लोगों का बीजीवी किया वो आपको दिख गया होगा स्क्रीन पर। तो गाइज अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको क्या सतर्कता बरतनी है अगर आप कोई नई कंपनी ज्वाइन कर रहे हैं या कहीं से कहीं स्विच कर रहे हैं। तो सबसे पहला पॉइंट गाइज, आप जितना ऑनेस्ट रह सकते हैं उतना ऑनेस्ट रहिए। इसलिए आप ऑनेस्ट रहिए कि कई जो लाइक बंदे हैं जिन्होंने इंटरव्यू क्वालिफाई किया वो बीजीवी में बाहर आ गए। उसका रीज़न ये होता है गाइज, जनरली क्या होता है, एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में पूछा जाता है कि ये बंदा आपके यहाँ का है या नहीं है, या फिर क्या आप उसके इसके साथ लाइक ये आपके साथ काम कर चुका है, क्या इसने इस टेक्नोलॉजी में काम किया, इस छोटा मोटा एक होता है जनरली। लेकिन कुछ केसेस में लाइक आपने बहुत लंबा लंबा फेंक दिया है, आपने बहुत लंबी लंबी बातें कर दी है, तो ये कंपनीज जो होती हैं वो आपके प्रीवियस एचआर और प्रीवियस मैनेजर को एक लंबा सा फॉर्मेट भेजती है जिसमें उनसे आपका एक एक माइन्यूट डिटेल लेती है कि ये कैरेक्टर वाइज कैसा है, ये टीम लीड कर सकता है या नहीं, ये एक्सपीरियंस इस चीज़ में है कि नहीं, इस टेक्नोलॉजी स्टैक में है कि नहीं, ये कितना झूठ बोल रहा है, कितना सच बोल रहा है। तो इन सारे पॉइंट्स को ये कंपनीज कवर करती हैं। उसके बाद आपका फीडबैक जो आपके नए एम्प्लॉयर हैं उनके पास जाता है। तो गाइज रिसेंटली मैं एक आपको घटना बता देता हूं, जो कॉग्निजेंट नाम की कंपनी है, ये बहुत बड़ी एमएनसी है। इसने इसी बहाने से कि ये बंदा लाइक इस बीजीवी में फेल हो गया, पता नहीं कितने लोगों को फायर किया, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं एग्जैक्ट नंबर। तो इस तरह से ये आपके लिए काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। आपने अच्छी खासी इंटरव्यूज़ दिए, आपने उसके लिए प्रिपेयर किया, आपने इतनी मेहनत की, लेकिन आपको फायर कर दिया गया, तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। तो वही है कि आपको एकदम ऑनेस्ट रहना है। अगर आप अपनी प्रीवियस कंपनी में मान लीजिए टीम लीड हैं तो आपको वही लिखना है। अगर आपका रोल टीम लीड का है तो वही लिखना है। अगर आपका डेजिग्नेशन सिस्टम इंजीनियर है या फिर IT analyst है तो वही लिखना है। तो रोल और डेजिग्नेशन के बीच में डिफरेंस होता है, उस चीज़ को आपको अच्छी तरह से सिग्निफाई कर देना है। आप प्रोजेक्ट लीड है या टीम लीड है, इसको भी सिग्निफाई कर देना है या लिख देना है, ताकि आपको जो ये बीजीवी वाली प्रॉब्लम है इससे आप बच पाएँ। होपफुली इस वीडियो में आपको एक बहुत अच्छी जानकारी मिली होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप अपने दोस्तों को शेयर करें, और अगर आपका कोई फीडबैक हो तो हमें दें, और आप हमें यहाँ पर कमेंट करके वो टॉपिक्स बता सकते हैं जिसके लिए आपको यहाँ पर वीडियो चाहिए। होपफुली गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जानते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। Thanks for watching, bye bye.